आप यहां से क्रीम सब्सक्राइल उनाम का विलकम बैक तो मैं चैनल कैसे हो आप लोग करती हूं सब अच्छे होंगे कुर्स होंगे आए आज मैं बैंगल सेयर करने वाली हूँ बैंगल जो हर जगा मिलताежд बैंगल नहीं है यहां इस चीज की माननता है यहां लाग की बैंगल जो होता है हमारे में जब साधी होता है ज़िए होता है जाता है और जब भी कोई आता है तो मम्मी वहां से भीज देती है मैं भी ले आती हूं तो ऐसे तो मैं सोची बहुत ही special बैंगल है एकदम मस्तोला मुझे इधर की बैंगल अच्छी लगती है लेकिन उतना special नहीं लगता जितना यह लगता है तो चलिए आज आप लोग के साथ सेर यह कुछ इतने सारे पैंगल है वीडियो स्टार्ट करने से पहले कहना चाहूंगे कि मेरी वीडियो अगर आप लोग के लिए थोड़ी सी भी हैर्फुल है थोड़ी सी भी पसंद आ रही है तो मेरे वीडियो को लाइक करना चैनल को जब भी आप सब्सक्राइब करते हो तो बैल आइकन जरूर प्रेस करना ताकि मेरी वीडियो की नौटिफेकरशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे और यह वीडियो आप लोग को बहुत ज्यादा पसंद आया तो मैं बहुत सारी मेरे पास ऐसे स्पेसल बहुत अच्छी अच्छी बैंगल है यह लाग की लगठी बोलते है बिहार में जो लोग इतना हम मतलब एक हाथ में पहन सकते हैं यह ब्राइडल है जिनकी साथ ही होने वाली है तो ऐसा इमेज लेकर कहीं पर बनता है जैसे जैपूर में बनता है जैपूर में भी स्पेसल लाग की पहनी जाती है तो उधर से बनवा सकते हैं तो देखो यह यह एक कड़ा है काफी चौरा सा और इस पे मेरा अनामी का और रोहित लिखा हुआ मेरे स्वेंड का रोहित नाम है तो दोनों का और हम दोनों की फोटो लगी हुई है और इसकी यह पूरा लाख का है अंदर में ऐसा कुछ नहीं है कि वह स्टील प्लास्टिक कुछ भी ऐसा डला हुआ वो सम नहीं है यह लाग की है और इस तरह से इस बीच में ऐसे रेड और गोल्डन में छोटे-छोटे से कड़े उतने पतले भी नहीं है ऐसे डले हुए हैं यह एक काफी चोड़ा सा इसकी डीटेलिंग आप देखो कितने अच्छे से बनाई गई है और हाँ यह ऐसा नहीं है कि लाग जो कुछ राख होता है जो इधर लोग लेते है लोकल होता है वह गिरते ही या पहनते एक-दो दिन में खराब हो जाएंगाना अगर एक साल हाथ में ऐसे ही रखी रही तो एसे ही रहेगा कुछ इसका नहीं भीगरने वाला है तो यह इसमें चोटे चोटे से फ्लावर बने हुए देख लो आप कुछ इस तरह की है कि दो ऐसे डाले हुए एंड यह सबसे साइड वाला जो कंकड़ा है कंगन टाइप देखो यह कि यह कुछ इस तरह की सेट है इसका एक और सेट है हाथ पे एक पर एक यह है दूसरी सेट वह यह रानी पिंक तो नहीं है थोड़े लाइठ ही पिंक है पिंक और गोल्डन में है यह यह मैं पहनी भी हूँ मेक अप लूक में तो आप आप लोग ने देखा होगा वसंत पंचमी मेकप लुग की थी और दिवाली पे भी साथ दो बार मैं इसे पहनी हूं तो इसमें एक पया तो मैं नीचे रखती इतना इतना ही है एक हाथ का ये तो इसमें ये इस तरह से कड़े बने हुए हैं ये देख लिए अंदर से पूरा ल नहीं भी तो उनको वो लोग समझ है इस चीज को मतलब समझते थे कि सुद्ध पहना जाता है इसलिए उनकी लेठी हमारे यहां बिहार पुपड़ी है वहां पे एक लेठी का दुकान है वहां से मंगाया गया था लेठी तो लेठी बोलते हैं इस बैंगल को लेठी बोली मै तेलाग की बैंगल सुध होती है किसी पूजा पार्ट में आप पहनो किसी चीज में तो काफी अच्छा होता है यह देखो यहां पर कुछ इस तरह की मिरर टाइप डिटेलिंग दी गई है यह ऐसे कुछ छिलने वाला नहीं है इसकी काम मतलब यह जो वर्क है इसमें इतनी फि कर दो रहसे जए एसा जेपुर में भी मता है तो वहां का भी लठ से यहां पर यह चार चार में दी गई है इंट सैड़ साइड सैंधान है यह कड़े हैं ऐसे कद के दो नो बेर हैं यह गोल्डन पे चल तो मैं यह सब चीजे मंगाखे रखती हूं और जब जैसे पहनना होता है तो पहनती हूं तीनी करके पहनना होता है कभी कभी हम बहुत ज्यादा नहीं पहनना चाहते तो कम-कम पहनने के लिए पुजा पाड कोई फंक्षन में इसकी आवाज आने लग जाते वीडियो यह देखो इसकी फिनीसिंग किते अच्छी है मुझे बहुत ज्यादा मरून कलर तो वैसे भी मुझे पसंद है बहुत ज्यादा और यह देखो यह किस तरह के फिनीसिंग है देख पा रहेगा आप लों इस तरह की है यह थिडीपीस देखो आप रहेगा नहीं निकलने वाला खुछ नहीं होने वाला थोरा से वेट होता है इसमें जैसे कांच की बैंगल में तो बिल्कुल बैट नहीं होती थोरी से वेट होती है हलकी से क्योंकि यह लाग का है एंग फोर्ट बैंगल जो रहा यह है यह मैजिक वाला है आपको दिखाते हो इसका मैजिक करेंगी अभी मैंने पहना नहीं है यह लेके आई थी काफी पहले देखो किसे क्यों इसंते इसका मैमें ज़ल रही है उलाइश यहाँ से ही लाइट कर चार्ज्ट्रदी है अब हैवी बेंगल पहनके सबमो इतना चौड़ा साँ ही इस श्क नर इसकीती फीर जर्ए देखो आप आप इसे सिर्फ नग नहीं लगाया रहता है यह साइड से यह भी लगाया रहता है गोल्डन क्या होता है जो बीद कुछ तो यह व्तन करके नहीं दिखाऊंगे आपको उपन कर लेती हूं मेरे से समलता नहीं रहता है गहले ऐसे करना मतलब भी घर जाता है तो वह सब नहीं पहने हुगी मैं किसी चीज में पहनूंगी तो इतना इतना है चार चार इसमें प्लेन प्लेन है एंड थ्री पीच जो है तीन तीन दोनों साइड से गोल्डन में लगाए एक चोड़े-चोड़े से कड़े हैं ऐसे करके तो यह इतने का सेट है यह भी अच्छा रहता है नॉर्मल पूजा पूजा पार्ट है कोई फॉंक्षन ने तो उसमें पहन सकते हो वेडिंग वगरा के लिए तो काफी है वाला मुझे वैसे पूजा पार्ट में भी कभी भी वैंगल बहुत अच्छे लगए बैंगल मुझे बहुत ज्यादा पसंद है मेरे घर में भी सब कहते कि कितना पंभी थी मैरे लिए देखाँ इसकी डिटीली इस इस इसबगन को कम से कम तीन चार तीन साल हो गई और मैं जहां जाती हूँ पेहनती हूँ लेकिन ना इसका कलर जाता है ना siglo जाती है कुछ नहीं जाती ना नग निकलता है खड़ाब ही नहीं होता तो देखो ये लिहार की special bangle आप लोग के साथ सेयर कर रही हूं मैं एक यह सिंपल सी है यह मिलाई थी मुझे ना ऐसे सीमफल बेंगलन बहुत ज्यादा मतलब पसंद आता है pagoskin जुड़ी तायब क्योंकि मैं काच्ग चूरी नहीं पहनी हूं तो मुझे ऐसा लगता है कि पतला पतला सा पहने हवी न पहने कभी कभी तसम गवी है कक superviseсть पहणने के लिए यह लेके आई हों क्योंकि अभी यलोका तो सीजन है वसंद पंच महीं आ रहे हैं तो उस पर मैं पहनूंगी यह मैं लेके आई हूँ यह मैं स्वेंड की चाची मतलब चाची जी जो है मेरी उनके पास था तो मैं बोली मुझे दे दीजिए तो उनसे लेके आई हूँ मैं क्योंकि मैं इस वार गई ना बहुत जल्दी जल्दी में आई तो मैं बैंगल के दुकान पर नहीं जा पाई उससे पहले मेरी मम्मी बैंगल भेज रखी है मेरे पास बहुत सारे बैंगल है अगर आप लोग को यह बैंगल पर समय है तो इससे भी जादा जादा सबसे लास्ट जो है कि यह बैंगल आप लोग को बहुत ज्यादा पसंद आया था इंस्ट्रा पे मुझे बहुत ज्यादा कमेंट आये थे बहुत लोग फोटो भी मांग रहे थे तो ऐसा एक पहन के अंदर रख देते हैं बाहर निकला निकला खराब हो जाएगा और बच्चे तो रोड दे थोड़ा सा तो नहीं भेज पाई अब आप यहां से स्क्रीन सॉटल ले लो जिन्हें बनवाना है वो बनवा सकते हैं यह जो है बीच का जो कड़ा है यह मैं खुद से यहां से मम्मी को बोली कि मैं फोटो भेज रही हूं मुझे ऐसा कड़ा बनवा के दो वाच-वाच कुछ नहीं है इसमें तो प्योड लाग है इसमें ऐसे यह अभी मैं पहन के गई थी भी हाज जब गई थी तो मेरे हां साधी था तो उसमें और यह सब कि मतलब यह सिंगल सिंगल भी यह पतले पतले इनकी भी फिनेसिंग बहुत इस पेसल है आप खुद देख हो यह जो है यह सिर्फ दो नग नहीं है इस बीच में कुछ मतलब गोल्डन टाइप कुछ डला हुआ है मतलब पीतल वगदा का किसी चीज का ऐसे तार जैसे कुछ तार भी नहीं है क्या पता नहीं है और यह चार-चार का है एक पता नहीं नीचे गिर गया यह चार-चार ब अच्छा लग रहा है ना एक सिंगल आप यह कड़ा भी पहनो तो बहुत इस पेशल लगेगा ऐसा करा हम कितने कितने में वैसे बैंगल उतना सस्ता नहीं मिलता है यो जो भी ब्राइडल बैंगल है यह 3000 से उपर का ही है हा लेकिन इसमें से कोई बी गिर जाए कुछ हो जाए कि इतना दिन पहनों न खड़ाब होता है कुछ नहीं होता है बैंंगल वाले हैं वह हमारे पहष्चन वाले हैं उनको जैसा देती हूं इसा बना देते हैं इसका डूपиш है यह है और कि ःट का यह है अब यहां अगर मेरी आंवर्सरी व्लॉगा नहीं देखिए हो तो उसमें आखके लगां और नहीं है कि पहन रही पहल की फिरफ लग रही है आप कमेंट करके जरूर बताना कि 2023 को कॉलनी को फसंद आई बताना ज़रूर आप मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ तब के लिए वीडियो को लाइक जरूर करके जाना चैनल को सब्सक्राइब करके जाना प्लीज आप लोग से रिक्वेस्ट है क्योंकि आप लोग की सपोर्ट की बहुत जरूरत है मिलते हैं नेक्स वीडियो के साथ तब तक के लिए लॉट्स प्लव बाई बाई